दोस्तों, ChatGPT आने की वजह से हमें ऐसा लग रहा था कि गूगल का जो इस्तेमाल है वो बहुत ही कम होने वाला है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गूगल समय समय पर धमाके करता रहता है और ऐसा ही उसने एक धमाका और किया है Gemini को क्रिएट करके। Gemini और एडवांस Gemini, मैं दोनों के बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। Gemini को स्टार्ट करने के लिए आपको गूगल पर आना है और यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए Gemini। जैसे आप Gemini टाइप करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे लिंक्स आपको दिखाई देंगे, जिसमें हमें यहाँ पर सबसे पहला वाला लिंक सेलेक्ट करना है gemini dot google dot com। इस वाले लिंक पर हम क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर Gemini आपको दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर आपसे साइन इन के लिए मांगेगा। तो यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी से यहाँ पर साइन इन कर लेना है। तो चलिए हम इसे साइन इन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपनी ईमेल आईडी के थ्रू इसको लॉगिन कर लिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है hello Excel, how can I help you today. अब इसके बाद इसके लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है अपग्रेड टू Gemini एडवांस का। गूगल ने आपके लिए यहाँ पर दो एडवांस फीचर्स निकाले हैं, जिसमें एक है Gemini और एक है Gemini एडवांस। अगर आप Gemini का इस्तेमाल करते हैं तो इसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर एडवांस के लिए आपको इसे अपग्रेड करना होगा, यानी आपको इसके लिए पैसे देने होंगे। तो यहाँ पर जैसे आप अपग्रेड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Gemini एडवांस का डैशबोर्ड आपको यहाँ पर दिखाई देगा और यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है get Gemini advance and more with a Google one A I premium plan, यानी इसका जो प्लान है वो उन्नीस सौ पचास रुपये पर मंथ का है और यहाँ पर अभी आपको ज़ीरो रुपये में दो महीने तक यूज़ करने के लिए दे रहा है। यानी अगर आप इसका ट्रायल देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको स्टार्ट ट्रायल पर क्लिक करके आप इसका ट्रायल यहाँ पर देख सकते हैं और Gemini के जो भी एडवांस फीचर्स है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाली हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर डिस्क्राइब की हुई है। तो फिलहाल हम बात करते हैं Gemini की। Gemini पर आने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है सेटिंग। हम सेटिंग्स पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रियल टाइम रिस्पॉन्स का, तो इसे आपको ऑन रखना है। इसके बाद जो दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई देगा डार्क थीम का, इस पर आप क्लिक करके अपनी थीम को डार्क यहाँ पर कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे वैसे ही रहने देते हैं। इसके ऊपर आप जाएंगे तो यहाँ पर योर पब्लिक लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा और उसके ऊपर अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक्सटेंशन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। हम एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब देखेंगे हमने जैसे ही एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ फीचर्स रिप्रेजेंट हो गए और यहाँ पर लिखा हुआ है Gemini extensions help you bring it all together. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको दिखाई दे रहा है Google flights, Google hotels, Google maps और इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे गूगल वर्कस्पेस और यूट्यूब। ये सभी चीजें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। यानी आपने जिस मेल आईडी से इसको लॉगिन किया है, यानी आपके चैनल पर जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी इंफॉर्मेशन ये आसानी से सर्च कर पाएगा और आपको रिप्रेजेंट कर पाएगा। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं गूगल वर्कस्पेस का आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है।
आपने अपना जो भी डॉक्यूमेंट गूगल ड्राइव पर सेव कर रखा है या फिर जीमेल पर सेव कर रखा है या फिर आपने डॉक्स में सेव कर रखा है, वो सारी इन्फॉर्मेशन को ये आसानी से फैच करके आपको रिप्रेजेंट कर पाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो पब्लिकली लीक होगा। बेसिकली ये इन्फॉर्मेशन आपकी सिक्योर है और ये इन्फॉर्मेशन केवल आपको दिखाई देगी, पब्लिकली ये किसी को और को दिखाई नहीं देगी। और अगर आप अपनी जीमेल या डॉक्स में से कुछ भी सर्च करना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली आप इसे यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर आप इसे ऑफ करना चाहें तो यहाँ से आप चाहें तो इसे टर्न ऑफ भी कर सकते हैं। दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका जो भी डेटा है वो यहाँ पर पब्लिक हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि गूगल के पास आपकी वैसे ही सारी इन्फॉर्मेशन है, अगर वो चाहेगा तो वैसे ही आपकी सारी इन्फॉर्मेशन पब्लिक कर सकता है। तो यहाँ पर अब हम जाएंगे नेक्स्ट ऑप्शन पर। यहाँ पर आप देखेंगे न्यू चैट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा डैशबोर्ड यहाँ पर वापस से रिप्रेजेंट हो जाएगा और यहाँ पर आपसे पूछेगा एंटर अ प्रॉम्प्ट हेयर, यानी आप यहाँ पर कोई भी प्रॉम्प्ट एंटर करके उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, जिस तरीके से ChatGPT काम करता। तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा एडवांस फीचर भी आपको दिए गए हैं जो कि ChatGPT से इसको बिल्कुल एडवांस बनाते हैं। तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम इसमें कुछ प्रॉम्प्ट्स को डाल करके ये चेक करते हैं कि क्या ये अच्छी तरह से काम कर रहा है या नहीं। एक बात और मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि अभी Gemini का जो फीचर है वो मोस्टली कुछ लैंग्वेजेस पर ही काम कर रहा है, यानी कि मैंने इसमें हिंदी में कुछ प्रॉम्प्ट्स यहाँ पर डाले थे मगर वो कुछ अच्छी तरीके से उसको रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा है। मेरा रिकमेंडेशन होगा कि आप ज़्यादातर इसमें जो भी प्रॉम्प्ट्स डालें वो इंग्लिश में ही यहाँ पर डालें। अब जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ प्रॉम्प्ट्स हिंदी में टाइप करके दिखाते हैं। हमने यहाँ पर लिखा तुम कौन हो और इसके बाद हमने यहाँ पर एंटर प्रेस किया। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं ये प्रोसेसिंग यहाँ पर चलने लगी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Gemini ने हमारे सामने कुछ रिजल्ट रिप्रेजेंट कर दिए हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है मैं Gemini एडवांस हूँ और मेरे जरिए गूगल के सभी कारगर यानी 1.0 अल्ट्रा सिर्फ अंग्रेजी में उपलब्ध है। यानी कहने का सीधा मतलब यह है कि Gemini में जितने भी फीचर्स हैं अगर आप उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज्यादातर आपको यहाँ पर इंग्लिश यानी अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल करना होगा। इसके अलावा अगर मान लीजिए हम इसमें एडिट करना चाहते हैं, यानी हम चाहते हैं कि इस क्वेश्चन के अलावा हम यहाँ पर एडिट करके इससे कुछ और क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आप अपना क्वेश्चन बदल सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसका क्वेश्चन बदल देते हैं। हमने यहाँ पर लिख दिया Gemini क्या है। Gemini क्या है लिखने के बाद यहाँ पर हमने अपडेट पर क्लिक किया और जैसे हम यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसने हमें इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर दी है। Gemini शब्द के कई अर्थ हो सकते हैं, यह संदर्भ पर निर्भर करता है। इस तरह से इसने हमें काफी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर प्रॉम्प्ट एडिट भी कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर एक इंग्लिश में कोई भी प्रॉम्प्ट डालकर दिखाता हूँ, जैसे व्हाट इज कंप्यूटर, और इसके बाद हमने यहाँ पर एंटर प्रेस किया।
जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कंप्यूटर के बारे में Gemini यहाँ पर सर्च कर रहा है और उसके बारे में हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया है कि a computer is an electronic device that can manipulate information और data, it has the ability to, यानी इसमें आप देख सकते हैं कंप्यूटर के बारे में काफी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर फंडामेंटल्स आपको रिप्रेजेंट कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे आपको ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा शो ड्राफ्ट का। इसके ड्रॉप डाउन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ड्राफ्ट यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे पहला ड्राफ्ट अभी हमारे सामने यहाँ पर ओपन है, जैसे हम ड्राफ्ट टू पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसने इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा बदल दिया है। इसी तरीके से ड्राफ्ट थ्री पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन में कुछ चेंजेस हो चुकी है। अगर आप इससे संतुष्ट नहीं है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देता है रीजनरेट ड्राफ्ट का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो क्वेश्चन होगा उसके हिसाब से Gemini वापस से इसको रीजनरेट करेगा, यानी आपकी क्वेश्चन के आंसर्स को ये वापस से रीजनरेट करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने वापस से रीजनरेट कर दिया है और रीजनरेट करने के बाद आपको इसने काफी सारी इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर दी है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप इमेज के माध्यम से भी इससे किसी तरीके का कोई क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं और यहाँ से अगर आप चाहें तो माइक्रोफोन की मदद से भी आप इसमें प्रॉम्प्ट को एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जिसमें पहला ऑप्शन है गुड रिस्पॉन्स और दूसरा है बैड रिस्पॉन्स। इसमें आप अपने हिसाब से जो भी रिस्पॉन्स इसे देना चाहें वो दे सकते हैं। इसके जस्ट बगल में आप देखेंगे यहाँ पर मॉडिफाई रिस्पॉन्स का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपके सामने काफी सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसे सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर शॉर्टर का। अगर हम शॉर्टर पर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी इस क्वेश्चन को शॉर्टकट तरीके से यानी शॉर्ट इंफॉर्मेशन में आपको ये रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने बहुत ही शॉर्ट तरीके से हमें इसे रिप्रेजेंट किया। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉन्गर, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं यानी कि हमारी इसी इंफॉर्मेशन को ये काफी ज्यादा टेक्स्ट में डिफाइन करेगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसने काफी ज्यादा टेक्स्ट में इसको डिफाइन कर दिया है। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है सिंपलर। अगर हम सिंपलर पर क्लिक करेंगे तो बिल्कुल समान भाषा में हमें ये रिप्रेजेंट करेगा, कंप्यूटर के बारे में ये सारी इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट करेगा। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर मोर कैजुअल की, यानी जैसे हम आपस में बातचीत करते हैं, अगर यानी उस तरह के टेक्स्ट में आप इसे देखना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो बिल्कुल ये उसी तरीके से काम करेगा, यानी ये बिल्कुल ही कैजुअल भाषा में आपको रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने उसे कैजुअल भाषा में कन्वर्ट कर दिया। और उसके बाद सबसे लास्ट ऑप्शन आप देखेंगे मोर प्रोफेशनल। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी क्वेश्चन पुटअप किया है इससे, यानी जो भी आपने प्रॉम्प्ट इसमें फिल किया है वो एक प्रोफेशनल लैंग्वेज में आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। इसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने शेयर एंड एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा शेयर का। अगर आप शेयर पर यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप अपने तो यहाँ से आप इसका एक लिंक जनरेट करके किसी को शेयर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट का एक लिंक जनरेट कर रहे हैं, तो क्रिएट पब्लिक लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस क्रिएट पब्लिक लिंक पर क्लिक करेंगे तो मोस्टली ये क्या करेगा, हमें एक लिंक जनरेट करके रिप्रेजेंट कर देगा। आप इसे चाहे तो लिंक्डइन, फेसबुक या फिर ट्विटर पर शेयर कर सकते हैं, या तो फिर आप इस लिंक की यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। आप कॉपी करने के बाद आप इसको किसी को भी शेयर कर सकते हैं। तो मैं अपने व्हाट्सएप के जरिए इसे एक शेयर करके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर अपना व्हाट्सएप खोल लिया है और अपने लिंक को यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद हम इसे यहाँ पर सेंड कर देते हैं। सेंड करने के बाद इस लिंक पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यानी इसे ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी जो इन्फॉर्मेशन थी वो बिल्कुल इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगी। आप किसी को भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर लिंक के जरिए शेयर कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे आपका जो दूसरा ऑप्शन है वो है एक्सपोर्ट टू डॉक्स। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट होगा वो यहाँ पर डॉक्यूमेंट फाइल में डाउनलोड हो जाएगा, यानी डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। और उसके बाद आपको ओपन डॉक्स पर क्लिक करना है। जैसे आप ओपन डॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपकी फाइल यहाँ पर आप देख सकते हैं एक डॉक्यूमेंट में कन्वर्ट हो चुकी है। इसका आप प्रिंट आउट लेना चाहें तो यहाँ से आसानी से इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं और रीड करना चाहें तो यहाँ पे रीड भी इसे कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक और ऑप्शन दिखाई देता है ड्राफ्ट इन जीमेल का। अब ड्राफ्ट इन जीमेल का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आपने कोई लेटर यहाँ पर तैयार किया और लेटर तैयार करने के बाद या फिर आपने कोई मैटर ऐसा लिखा है जिसे आपको किसी को मेल करना है यानी किसी को भेजना है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ड्राफ्ट इन जीमेल पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पर ड्राफ्ट में ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा और यहाँ पर आपको सिर्फ ओपन जीमेल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन जीमेल पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी जीमेल वर्क स्पेस ऑन हो जाएगा, यानी जीमेल आईडी आपकी यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी। और इसके बाद जिसे आप यहाँ पर भेजना चाहते हैं रिसिपिएंट में आप उसकी मेल आईडी डालकर सिंपल आपको सेंड पर क्लिक करना है, ये डॉक्यूमेंट उनके पास आसानी से पहुंच जाएगा। और अगर आप इसमें एडिटिंग करना चाहें तो आप आसानी से इसमें एडिटिंग भी कर पाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो अगला ऑप्शन है वो डबल चेक रिस्पॉन्स का है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो मोस्टली इससे होगा क्या कि जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है वो हमारी एनुलेटिंग होगी गूगल से। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डेटा यहाँ पर आपको हाईलाइट होकर दिखाई दे रहा है ये मोस्टली गूगल पर अवेलेबल है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्च रिलेटेड टॉपिक्स में यहाँ पर आपको व्हाट इज कंप्यूटर दिखाई दे रहा है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर गूगल ओपन हो जाएगा और इससे रिलेटेड आपको और भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दिखाई दे जाएगी।
इसके बाद आप देखेंगे मोर का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप चाहें तो इसे कॉपी कर सकते हैं और या फिर आप चाहें तो इस पर रिपोर्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप प्रॉम्प्ट की मदद से यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से सर्च कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं इमेजेस की। दोस्तों ये ChatGPT की तरह केवल इंफॉर्मेशन ही सर्च नहीं करता, आप जो भी इसे प्रॉम्प्ट देंगे उसके हिसाब से आपको इमेज भी जनरेट करके रिप्रेजेंट कर देगा। लेकिन ध्यान रहे आपको जो भी यहाँ पर प्रॉम्प्ट फिल करना है वो इंग्लिश में होना चाहिए, हिंदी में नहीं। तो जैसे मान लीजिए अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो आप कैसे प्रॉम्प्ट बनाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। आपको सीधे चले जाना है गूगल ट्रांसलेट पे और यहाँ पर आपको जो भी प्रॉम्प्ट चाहिए वो या तो यहाँ पर माइक से आप बोल सकते हैं और या तो फिर यहाँ पर टाइप कर सकते हैं।
मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप कर दिया कि एक बंदर की एक छवि बनाए जिसमें वह कंप्यूटर चला रहा हो। इसके बगल में आप देखेंगे आपने इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ पर सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर ये इंग्लिश में कन्वर्ट होकर के आपके सामने दिखाई दे जाएगा। आपको यहाँ से सीधे इस पर कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको जाना है अपने Gemini पर और यहाँ पर प्रॉम्प्ट पे क्लिक करके सिंपल इसको पेस्ट कर देना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने हमें चार इमेजेस जनरेट करके रिप्रेजेंट कर दिया है। इसके बाद आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको ये इमेजेस यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आप बदलना चाहें तो यहाँ से इमेजेस को चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको डाउनलोड फुल साइज इमेज का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, या तो फिर आप बैक जा करके डायरेक्टली यहाँ पर भी क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसे जैसे हम डाउनलोड पर क्लिक करेंगे हमारी जो फाइल होगी वो यहाँ पर डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। मैं आपको एक बार इसकी क्वालिटी और दिखा देता हूँ कि डाउनलोड होने के बाद इसकी क्वालिटी कैसी होती है। तो यहाँ पर जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, यानी कोई भी वाटरमार्क आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देगा, किसी भी तरीके का कोई भी वाटरमार्क इसमें आपको नज़र नहीं आने वाला है, यानी इसे आप आसानी से फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे रीजनरेट मोर का भी आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने हमें दो इमेजेस और रिप्रेजेंट कर दी है जनरेट करके। तो इसमें से भी आप कोई भी इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं, अपने इस्तेमाल के लिए इसको यूज में ले सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर Gemini का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि ChatGPT के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। इसके बाद यहाँ पर मैं आपको एक्सटेंशन पर क्लिक करके एक यहाँ पर और भी इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा।
तो एक्सटेंशन में आने के बाद हम यहाँ पर चले जाते हैं गूगल मैप में और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन है टूरिस्ट ट्रैक, दूसरा ऑप्शन है फाइंड समथिंग नियर बाय और तीसरा है आर we there it. तो मान लीजिए हम यहाँ पर सर्च करना चाहते हैं कोई अपने नियर बाय कोई लोकेशन। यहाँ पर हम जैसे फाइंड समथिंग नियर बाय पर क्लिक करेंगे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारे सामने एक प्रॉम्प्ट जनरेट करके दे देगा। हम इस प्रॉम्प्ट को हटा करके अपने नियर बाय की कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर डालकर देखते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप किया संत नगर बुराड़ी और इसके बाद हमने प्रेस किया एंटर। जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं इसने गूगल मैप में से यानी गूगल की एक्सटेंशन में से हमारी लोकेशन को फैच किया और उसके बाद आप देख सकते हैं हमारी लोकेशन के हिसाब से ये हमें बता रहा है कि अभी प्रेजेंट पे हम कहाँ पर हैं और हमारी लोकेशन यहाँ पर कहाँ पर शो कर रही है। इसके अलावा आप ऊपर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आपको दे रहा है। यहाँ पर लिखा है I found the following result for Sant Nagar Burari और उसके बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है Sant Nagar is located at Sant Nagar Burari Delhi double one double zero eight four, यानी इसने इसे बहुत ही आसानी से सर्च कर लिया। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं गूगल मैप आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके ड्रॉप डाउन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो अभी हमने जो क्वेरी की है वो बेसिकली
एक्सटेंशन के द्वारा क्वेरी की है। और अगर आप यहाँ पर ट्राई अगेन विदाउट एक्सटेंशन करना चाहते हैं तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो हमारा जो एक्सटेंशन होगा, हम एक्सटेंशन से एग्जिट हो जाएंगे और यहाँ पर सिंपली प्रॉम्प्ट पर क्लिक करके इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं। तो जैसे हमने इसे प्रॉम्प्ट से एग्जिट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर संत नगर की मेन मार्केट और उसके बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दी है। इसके बारे में और डिटेल में जानने के लिए आप यहाँ पर लिंक पर भी क्लिक कर सकते हैं। विकीपीडिया का लिंक भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद हम इससे एक लास्ट क्वेश्चन पूछने वाले हैं। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स में वापस से चले जाते हैं, एक्सटेंशन पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम यूट्यूब पर जा करके रिसर्च अ टॉपिक पर क्लिक करते हैं और इसके बाद यहाँ पर प्रॉम्प्ट फिल करते हैं। प्रॉम्प्ट हमने फिल किया है tell us about Excel Infotech YouTube channel और इसके बाद हमने प्रेस किया एंटर, यानी हम Excel Infotech YouTube चैनल के बारे में जानना चाहते हैं। तो आप देख सकते हैं इसने सर्च करना शुरू कर दिया है और आप देख सकते हैं रिजल्ट में इसने हमारे सामने कुछ लिंक्स रिप्रेजेंट किए और यहाँ पर हमारे चैनल को इसने रिप्रेजेंट कर दिया है। हमारे चैनल से रिलेटेड यहाँ पर और भी जो चैनल्स हैं उन्हें भी यहाँ पर ये दिखा रहा है। हम अपने चैनल पर जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा चैनल यहाँ से डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर अगर हम पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं Excel Infotech पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी हमारा ये चैनल रिप्रेजेंट हो रहा है। तो इस तरीके से ये हमें लिंक में भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन रिप्रेजेंट कर सकता है। इसके अलावा अगर हम न्यू चैट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर उसी सेम इन्फॉर्मेशन को डाल करके एंटर प्रेस करते हैं और अब देखते हैं ये हमें क्या बताने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने Excel Infotech के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लिख दी है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है Excel Infotech YouTube channel is a channel providing tutorial of various computer software including MS Office, web designing etcetera. अब यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर इसने लिंक को भी दिया है। इस लिंक पर हम क्लिक करके देखते हैं कि यहाँ पर क्या ओपन होता है। तो जैसे ही हमने इस लिंक पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी हमारा ही चैनल ओपन हो गया। तो इस बात की हमें बहुत ज़्यादा खुशी है कि Gemini भी हमारे चैनल को यहाँ पर फाइंड आउट कर पा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर Gemini का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा जो भी आपने यहाँ पर सर्च किया है अगर उसकी हिस्ट्री को यहाँ से आप रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके लेफ्ट साइड में हिस्ट्रीज आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। आपको यहाँ पर जाना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप चाहे तो इसे रिनेम कर सकते हैं, पिन चाहे तो पिन कर सकते हैं और अगर आप डिलीट करना चाहें तो यहाँ से डिलीट पर क्लिक करके इसे डिलीट कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ से डिलीट करेंगे तो आपकी वो हिस्ट्री यहाँ से डिलीट कर दी जाएगी। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर एक्टिविटीज़ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी सारी एक्टिविटीज़ को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेगा और सारी एक्टिविटीज़ को एक साथ अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर डिलीट को क्लिक करके यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी एक्टिविटी आपको डिलीट करनी है। तो मान लीजिए हम लास्ट आवर्स की एक्टिविटीज़ को डिलीट करना चाहते हैं, इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारी लास्ट आवर्स की जो भी एक्टिविटीज़ होगी वो सारी यहाँ पर डिलीट कर दी जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ChatGPT के बजाय Gemini का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।